नमस्कार दोस्तों चत्तिसगर न्यूज अपडेट में तो इस समय की बड़ी खबर सामने आई हैं। स्कूलों में एक दिन मात्र भाषात दिवस, चत्तिसगरी और आदिवासी बोली में होगी पढ़ाई। स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी स्कूल में संस्कूल और कम्प्यूटर अनिवारिक मुख्यमंत्री भूपेश बगेल ने शिक्षक दिवस पर चत्तिसगर के विद्यार्थियों को प्रभावित करने वाले तीन बड़े फैसले किये हैं। ट्राज्य में चत्तिसगरी भाशा को बढ़ावा देने के लिए सभी स्कूलों में आब सप्ताह में एक दिन चत्तिसगरी और आदिवासी बोली की शिक्षा दी जाएगी। स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूलों में भी संस्कृत की पढ़ाई होगी वहीं कम्प्यूटर शिक्षा भी अनिवारे होगा मुख्यमंत्री भूपेश बगेल का कहना है 36 गड़ी सहेद दूसरी आदिवासी बोली भाषा को महत्व देने के लिए सप्ताह में एक दिन सभी स्कूलों में इसकी पढ़ाई होगी इसके लिए शैक्षनिक सामगरी भी तैयार की जा रही है बस्तर और सर्गुजा क्षेत्रों में वहां की स्थानिय आदिवासी बोलियों के अनुसार और शेशक शेत्रों में 36 गड़ी भाषा में पाठ्य सामगरी तैयार की जा रही है सप्ताह में एक दिन 36 गड़ी भाषा में पढ़ाई से स्थानिय भाषा को बढ़ावा मिलेगा और छात्रों में पढ़ाई के प्रती लगाव उत्पन होगा मुख्यमंतरी देश की संस्कृती एवं परंपरा को बढ़ावा देने के लिए स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूलों में संस्कृत विशय की भी पढ़ाई कराने की बात कही है वहीं स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूलों में कम्प्यूटर शिक्षा को भी मुख्यमंत्री ने अनिवारे करने की बात कही है मुख्यमंत्री भूपेश बगेल ने महात्मा गांधी का जिक्र करते हुए कहा शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो बालक का शारीरिक, मांसिक और बौधिक विकास करे इसी को ध्यान में रखते हुए चत्तिसगर सरकार शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए नवाचार को अपना रही है